आज मैं शामा प्रशाद मुखर जी, डॉक्टर शामा प्रशाद मुखर जी के बारे में कुछ बात कहूंगा डॉक्टर शामा प्रशाद मुखर जी की मौत 23 जून 1953 में हुआ और खास करके जमू कश्मीर के संदर्ब में शामा प्रशाद मुखर जी पे बात करना तो जायज बैठता ही है बैठता क्यों है शामा प्रशाद मुखर जी अपने पस्चिम मंगाल या मंगाल के तजूर्बे से समझ गए गए थे कि समाज में अगर कोई वर्ग और कोई शेत्र को ये विश्वास ये यकीन दिलाया जाता है कि वो अलग है वो राष्ट्र मेंस्टीम जिसको हम कहते हैं मुक्यधारा जिसको कहते हैं उसका हिस्सा नहीं है तो उसका परिनाम कभी भी सही नहीं हो सकता वो तजूरबा जो उनको मिला था बंगाल में जिसके चलते बंगाल में इतना बड़ा कांड हो गया वहे तजूरबा के जोर पे शामपुरशाद मुखर जी ने आर्टिकल 370 का विरोध किया था उन्हों कहा था कि एक देश में दो विधान एक देश में दो प्रधान एक देश में दो निशान नहीं चल सकता हमारी डेमोक्राटिक हमारे देश डेमोक्राटिक है लोग शाहिद तो है और इसमें विभिन प्रकार के लोग विचार रखते हैं और कुछ मूल जो हमारी वैलियूज है, कुछ मूल चीजों पे सहमती होनी चाहिए और समवेदान ही जब आप किसी शेतर को अलग से दे देते हो उसकी जो प्रधान अगर उनका अलग है और उनका निशान जब अलग है आप एक बुनियाद बना रहे हो अलगावाद का और इसके चलते शामा प्रशाद मुखर जी ने इसकी कठोल विरोधिता की इतना विरोधिता की और ये जो सेपरेटिस्म के फोर्सेस थे उन्होंने भी ऐसा कड़ा रुख अपनाया जिसके चलते शामा प्रशाद मुखर जी को अपना जान बलिदान देना पड़ा और शामा प्रशाद मुखर जी ने जो उस टाइम कहा था उस वक कहा था वो सत्तर साल में हमने देखा है कि कितना सही निकला कि आप एक शेत्र को कुछ एपीजमेंट करके आपको कुछ मिला नहीं और वो सेपरिटिजम जो है वो बढ़ता ही गया यही समझ के जब हमारी जब नैशनलिस हमारे देश के जो राश्टर भक्त है वो जब समझ गए उन्होंने पिछले साल पाँच और च्छे आउगस्ट में एक ऐसा निरने लिया जिसके चलते शामा प्रशाग मुखर जी ने जम्मू कश्मीर के बारे में जो कहा था उनको उसने उननों पूरा कर दिया जो स्पेशल स्पेशल स्टेटस था वो स्पेशल स्टेटस नहीं था वो अलगावाद के कुछ चिन थे उसको खतम कर दिया वो तो आगे और भी आगे चले गए इस दिन को मैं शामा प्रशाग मुखर जी को के मेमरी को मैं नमन करता हूँ और उन लोगों को सराना करता हूँ जिसके चलते शामा प्रशाग मुखर जी ने जो सपना देखा था जिन्होंने जो चताचितावनी भी थी उस चतावनी को मानते हुए उन्होंने ऐसा कदम उठ हैं जिसके चलते आज हमारा देश एक हो गया है